तो दोस्तों, आज हम आपके लिए सब्जी और मखानों से बनने वाला ऐसा सुपर हेल्दी और टेस्टी नाश्ता लेकर आए हैं, एक ठंडी ठंडी चटपटी चटनी के साथ। ये नाश्ता आप खा लेंगे तो आपको थकान, कमज़ोरी तो दूर रहेगी ही रहेगी और खूब सारी एनर्जी भी मिलेगी। Hello everyone, welcome back to my channel. तो चलिए आज की नई रेसिपी शुरू करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हमें लेना है खूब सारी सब्जियां। तो मैंने एक कटोरी ग्रेटेड गाजर ली है, एक कटोरी ग्रेटेड मूली लेना है, एक कटोरी बारीक कटी हुई शिमला मिर्च। तो दोस्तों ज़रूरी नहीं कि आप ये सारी सब्जियां लें, आपके पास जो सब्जियां हैं वो आप ले सकते हैं। आधी कटोरी हमने ली है लाल शिमला मिर्च, एक कटोरी ग्रेटेड फूलगोभी लेना है, एक कप आपको मखाना लेना है। जी हाँ दोस्तों, मखाना बहुत हेल्दी होता है, इससे आपकी थकान दूर होती है, खून की कमी दूर होती है, जोड़ों के दर्द से आपको राहत मिलती है और हड्डियाँ काफ़ी मजबूत होती है। तो इसे आपको पीस कर इसमें डालना है। साथ ही वन फोर्थ कप हमें डालना है दही। अब आप सोच सकते हैं आज की रेसिपी कितनी ज़्यादा हेल्दी है। अब डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक अभी ही डालना है आपको। एक चम्मच डालेंगे chilli flakes, एक चम्मच डालेंगे काले तिल, ये भी बहुत हेल्दी होते हैं। एक बड़ा टुकड़ा बारीक कटा हुआ अदरक डालना है। थोड़ी सी हमने हरी धनिया डाली है और वन टेबल स्पून कसूरी मेथी डालना है। साथ ही मैंने यहाँ पर कैबेज ली कैबेज ली है जो कि दो कप है और अब हमें इसे मिक्स करना है। तो आज की रेसिपी बहुत हेल्दी हो रही है क्योंकि ये बहुत ही कम तेल से बनेगी और ये नाश्ता खाने के बाद आप दिन भर ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और आपको बहुत एनर्जी भी मिलेगी। अच्छे से मिला लेना है दोस्तों ताकि जो सब्जियों का मॉइस्चर है ना वो रिलीज़ हो जाए और सब्जियां सॉफ्ट हो जाए। मिलाने के बाद हमें इसे लगभग सात से आठ मिनट के लिए छोड़ देना है। लगभग सात से आठ मिनट के बाद दोस्तों सब्जियां सॉफ्ट हो जाती है और इसमें से सारा मॉइस्चर रिलीज़ हो जाता है। अब इसमें डालना है हमें दो कप गेहूं का आटा, आधा कप डालेंगे बेसन और हाफ टी स्पून डालना है हल्दी पाउडर। इससे कलर और फ्लेवर दोनों अच्छा आएगा। और अब हमें पहले सब्जियों के मॉइस्चर में आटे को मिक्स करना है। जी हाँ दोस्तों, बहुत ज़्यादा मॉइस्चर होता है सब्जियों में, तो नमक डालने से वो सारा रिलीज़ होता है और उसी में ही पहले आटे को लगाना है। अब दोस्तों मैंने एक ट्विस्ट और किया है, मैंने इसमें वन टेबल स्पून डाला है शेजवान चटनी। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, लेकिन अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अच्छे से पहले आप मिला लीजिए और अगर आपको आटा ड्राई लगे तभी आपको इसमें दही डालना है और इसे मिलाना है और इस तरीके से आपको आटा लगाना है। ध्यान रखिए कि आपको इसमें पानी वगैरह नहीं डालना है, वरना ये आटा बहुत सॉफ्ट हो जाएगा और आपको बेलने में प्रॉब्लम होगी। चलिए आटा लगा लिया है, हाथों पे थोड़ा सा तेल लगाकर इसे सेट कर लीजिए।
और इसके अब हम बनाएंगे पराठे। तो दोस्तों एक छोटा सा पेड़ा बना लीजिए और अब इसे सूखे आटे से डस्ट करके हमें इसे बेलना है। दोस्तों ये Paratha बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और हेल्दी भी है। और दोस्तों जैसे ही सब्जियां इसमें तवे पर जाकर जैसे ही देसी घी में रोस्ट होती है ना, पकती है ना, ये खाने में इतना ज़्यादा लाजवाब लगता है कि आप सोच भी नहीं सकते। ये देखिए दोस्तों हमने इसे आराम से बेल लिया है, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई है। और सेकने से पहले तवे पर थोड़ा सा तेल लगाइए और फिर इसे डाल दीजिए तवे पर। अब अलटते पलटते आपको सेकना है और जैसे जैसे हम इसे सेकेंगे ना दोस्तों, इसका कलर देखिए कितना शानदार आने लगा है। बहुत ही कलरफुल और बहुत ही Healthy Paratha है। इसे आप देसी घी लगाकर सेकेंगे ना तो ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे आप बच्चों के टिफ़िन में ज़रूर दीजिएगा, बच्चे इसे शौक से तो खाएंगे ही, साथ ही आपके बच्चे काफ़ी स्ट्रांग रहेंगे और कई बीमारियों से बचे रहेंगे। चलिए इसे हमने अच्छे से सुनहरा होने तक फ्राई कर लिया है और बहुत ही अच्छी खुशबू आती है जब ये पकता है। ये देखिए दोस्तों कितना शानदार लग रहा है, बहुत ही मज़े का बनता है। और इसी तरीके से दोस्तों आपको ये पराठे बनाने हैं। दोस्तों अगर आपको मंचूरियन बहुत पसंद है तो इसका जो टेस्ट है ना लगभग ऐसा ही आता है, क्योंकि इसमें हमने काफ़ी सारी सब्जियां डाली है। चलिए सारे पराठे बना लिए हैं, अब बनाते हैं बेहतरीन सी चटनी जो बहुत ही हेल्दी और टेस्टी है। तो इसके लिए आपको लेना है एक बैंगन, एक बड़ा बैंगन लीजिए और इसे अच्छे से भून लीजिए। अब जैसे ही इसका कलर चेंज होगा और ये अच्छे से भून जाएगा ना, तब हमें गैस की फ्लेम बंद करके इसे हमें थोड़ी देर ठंडा करने के लिए रखना है और फिर हमें इसे छील लेना है। इसके ऊपर के सारे जो छिलके हैं उसे निकाल कर हमें इसे बीच से कट करना है और देखना है, चेक करना है कि बैंगन ख़राब तो नहीं है। चेक करने के बाद दोस्तों हमें इसे अच्छे तरीके से कट करना है और इसे मैश करना है। इसे आपको मिक्सर में पीसने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस मैश कीजिए और इसे एक बोल में ट्रांसफ़र कीजिए। अब दोस्तों हमें इसमें डालना है एक कप दही। दही ज़्यादा खट्टा वाला नहीं लेना है दोस्तों, इस बात का ध्यान रखें। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसे मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद दोस्तों हमें इसके ऊपर एक तड़का डालना है जो बहुत ही शानदार टेस्ट देगा। तो यहाँ पर मैंने एक तड़का पैन में लिया है एक चम्मच तेल, इसमें थोड़ी सी राई, थोड़ा सा जीरा, तीन से चार सूखी लाल मिर्च डालना है और थोड़े से करी पत्ता डालकर इस तड़के को हमें इस चटनी के ऊपर डालना है और इसे मिक्स करना है। दोस्तों गर्मा गर्म पराठों के साथ ये ठंडी ठंडी चटनी बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है और बहुत हेल्दी भी है। तो ये देखिए चटनी बनकर तैयार हो चुकी है। साथ ही ये हमारे पराठे भी रेडी हैं। इसके ऊपर आप डालिए थोड़ा सा बटर या मक्खन और इसे इस चटनी के साथ परोसिए। खाने में ये इतनी ज़्यादा टेस्टी है और बनाने में सबसे ज़्यादा आसान है और इसकी हेल्थ वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है। तो आज की ये रेसिपी आपको कैसे लगी दोस्तों मुझे ज़रूर बताइएगा। I hope आपको बहुत पसंद आएगी और आप इसे घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको भी बहुत अच्छी लगेगी। अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें।